दीप्ति और अश्विन जिस फ्लैट में रह रहे थे, वो फ्लैट दीप्ति खरीद रही थी, जिसके बाद दीप्ति ने पुष्पा से सलाह लिया तो पुष्पा ने दीप्ति को वो फ्लैट खरीदने के लिए बोल दिया था। दीप्ति को पहले 20 साल की किस्तों में फ्लैट के पैसे देना था, लेकिन अब वही फ्लैट 10 साल की हो गई है, जिसके बाद दीप्ति की मुश्किल बढ़ जाएगी, क्योंकि सारे पैसे अगर दीप्ति की किस्तों में ही चला जाएगा तो वो घर कैसे चलाएगी, खुद का खर्चा कैसे उठाएगी।
है।
दीप्ति अपने बॉस को फ्लैट लेने से मना करती है, लेकिन उसका बॉस बोलता है कि तुम आगे आकर पहले ही फ्लैट ले चुकी है और अब पीछे नहीं हट सकती हो।
जिस
इसके बाद दीप्ति अपने बॉस से बोलती है कि किस्तों की रकम थोड़ी कम करवाने के लिए, लेकिन दीप्ति का बॉस बोलता है कि ऐसा तो हो नहीं सकता है, लेकिन कोशिश कर सकता हूँ।
हूँ।
दीप्ति फ्लैट के चक्कर में जब से पड़ी है तब से उसके साथ बुरा ही हो रहा है। पहले उसे चौल छोड़कर फ्लैट में जाना पड़ा, अब वही फ्लैट जब वो ले रही है तो उसे भारी किस्तें चुकानी पड़ रही है। अब क्या करेगी दीप्ति, कैसे छुड़ाएगी उस फ्लैट से पीछा। एक तरफ दीप्ति मुसीबत में फंस चुकी है और दूसरी तरफ पुष्पा भी फंसने वाली है मुसीबत में।
में।
अश्विन के सर पर भी पचास लाख का बोझ है, पुष्पा के घर में आने वाली है बहुत बड़ी मुसीबत जिसमें घिरेंगे पुष्पा, दीप्ति और अश्विन।
अ।
अगर इस बार कोटक ने पुष्पा से पंगा लिया तो पुष्पा कोटक को छोड़ेगी नहीं।